हैं। बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आ रही है। पंचकुला CM Manohar Lal कौशल्या डैम पहुंचे हुए हैं और पानी की स्थिति का उन्होंने जायजा लिया है। इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी जानकारी। सीएम ने कौशल्या डैम पहुंचकर जलस्तर का जायजा लिया है। वहीं पंचकुला डीसी भी इस दौरान उनके साथ मौजूद हैं। जायजा लेने के बाद सीएम का बड़ा बयान भी सामने आया और दो दिन से लगातार बारिश काफी ज्यादा हो रही है और कौशल्या डैम के पानी का लेवल लगातार बढ़ रहा है। डैम से 4000 क्यूसेक पानी निकाला जा रहा है और बारिश रुक गई है और अब स्थिति बिल्कुल ठीक है। हथनीकुंड बैराज पर एक लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया है और तीन लाख क्यूसेक पानी पर अलर्ट होता है। हर स्थिति से निपटने के लिए टीम तैयार है और इस बार एवरेज से ज्यादा बारिश हुई और कई स्थानों पर जलभराव की स्थिति भी देखने को मिल रही है। फिलहाल स्थिति पूरी तरह से नियंत्रण में है। वहीं Punjab सीएम पर भी CM Manohar Lal ने निशाना साधा है। वहीं पंचकुला के कौशल्या डैम पहुंचे हुए थे CM Manohar Lal और उन्होंने जायजा लेने के बाद ये बयान देते हुए कहा है कि स्थिति पूरी तरह से नियंत्रण में है और दो दिन से बारिश काफी ज्यादा हो रही है, जिसके चलते कौशल्या डैम के पानी का लेवल जो है वो बढ़ गया है। 4000 क्यूसेक पानी निकाला जा रहा है और ये तमाम बातें उन्होंने कौशल्या डैम के निरीक्षण के दौरान की। तो ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जनता टीवी की स्क्रीन पर। कौशल्या डैम पहुंचे हुए थे CM Manohar Lal और इस दौरान पंचकुला की डीसी भी उनके साथ मौजूद रही और जायजा लेने के बाद सीएम का ये बयान सामने आया है कि जो स्थिति है वो पूरी तरह से फिलहाल नियंत्रण में है। टीम ने पूरी स्थिति पर नजर बना के रखी हुई है और किसी भी तरह की परेशानी जनता को होने नहीं दी जाएगी। तो CM Manohar Lal कौशल्या डैम पहुंचे हुए थे और उसके बाद उन्होंने पानी की स्थिति का जायजा लिया और उन्होंने कहा कि दो दिन से लगातार तेज बारिश हो रही थी, जिसके चलते जो जलस्तर था वो बढ़ गया था, लेकिन अभी स्थिति नियंत्रण में है। तो दो दिन से बारिश काफी ज्यादा हो रही थी, जिसके चलते कौशल्या डैम के पानी का लेवल बढ़ा, पर अब स्थिति पूरी तरह से नियंत्रण में। तो CM Manohar Lal कौशल्या डैम पहुंचे हुए थे, जहां पर उन्होंने पानी की स्थिति का जायजा लेते हुए ये तमाम बातें कही हैं और पंचकुला डीसी भी उनके साथ इस दौरान मौजूद रहे। तो जायजा लेने के बाद सीएम का ये बयान सामने आया है कि स्थिति नियंत्रण में है और दो दिन से बारिश काफी ज्यादा हो रही है, जिसके चलते कौशल्या डैम के पानी का लेवल बढ़ रहा था, लेकिन अब स्थिति का जायजा लेते हुए CM Manohar Lal ने यह बयान भी दिया है कि फिलहाल अभी स्थिति नियंत्रण में है और अगर स्थिति बिगड़ती भी है तो उससे निपटने के लिए भी टीम को तमाम निर्देश दिए गए हैं।
प्राकृतिक आपदा जब आती है तो किसी को बताकर नहीं आती है, लेकिन दो दिन से लगातार बारिश हो रही है। इस बारिश के चलते किसानों की, आम लोगों की चिंता भी बढ़ी है, लेकिन मुख्यमंत्री मनोहर लाल भी किसानों की चिंता में जो है वो यहाँ पहुंचे कौशल्या डैम डैम पर। सर क्या कहेंगे सर, ये जो बारिश हो रही है, इतनी तेज बारिश हुई है, इसके चलते स्थिति कैसी है सर?
देखिए, आपको जैसे जानकारी के पिछले दो दिन से बारिश बहुत ही एक प्रकार से काफ़ी बड़ी जिसको कहना चाहिए कि मात्रा में पानी बरसा है और उसका जगह जगह पर जो प्रभाव देखने को मिला है, तो आज हम देख रहे हैं जैसे कौशल्या डैम पर खड़े हैं, कौशल्या डैम के पानी का लेवल बढ़ा है, तो इसके लिए भी हमने जो गेट्स हैं वो जो डिपार्टमेंट की ओर से बताया गया है कि चार हज़ार क्यूसेक पानी का फ्लो जो है वहाँ से निकल रहा है। और अब चूँकि वर्षा रुक गई है, मुझे लगता है कि ऐसी कोई स्थिति नहीं है जिसमें और ज़्यादा अलर्ट होने की आवश्यकता हो। हमने गंगा अपना यमुना का भी पता किया तो ये हथनीकुंड पर इस समय एक लाख क्यूसेक पानी जो है उसका डिस्चार्ज ये रिपोर्ट किया जा रहा है। वहाँ भी आ, वैसे तो जो अलर्ट होता है वो तीन लाख क्यूसेक के आसपास ही अलर्ट किया जाता है, तो इसलिए कि इस प्रकार की कोई समस्या नहीं है। फिर भी आखिर प्रिपेयर फॉर the worst जैसा कहते हैं, तो आगे भी किसी प्रकार की वर्षा अगर आती है या पहाड़ से पानी ज़्यादा आता है तो हमारा जो डिपार्टमेंट है वो अलर्ट है। हर प्रकार की डिजास्टर मैनेजमेंट की जो टीमें हैं जगह जगह हमने अलर्ट की हैं ताकि कहीं कोई इवेंचुअलिटी ऐसी बनती है तो राहत पहुंचाने का काम पूरा किया जा सके।
सर, आप प्रदेश भर से सारा फीडबैक ले रहे हैं, चाहे गुरुग्राम हो, तमाम जिले हो, प्रदेश में फिलहाल क्या स्थिति है, बारिश कितनी है, मोटा मोटा स्थिति
एवरेज से ज़्यादा हुई है, लेकिन एवरेज से ज़्यादा होने के बाद अगर वर्षा इतना ही समय होती है तो जितना पानी भरा है वो बहुत स्थान तो ऐसे है घंटा दो घंटे का ही ज़्यादा पानी का वाटर लेवल ऊंचा रहता है, दो घंटे में डिस्चार्ज सब हो जाता है। अगर और वर्षा नहीं आती और फिर और दोबारा वर्षा आती है तो फिर उसमें आ, कुछ समय और भी ज़्यादा लग सकता है, लेकिन अभी तक situation is under control, no problem.
CM साहब, राजनीतिक बयानबाजी नहीं होनी चाहिए, प्राकृतिक आपदा है, भूस्खलन है, इस तरीके की जब घटनाएं होती हैं प्राकृतिक की तरफ से तो उन पे किसी का भी कोई बस नहीं है। लेकिन Punjab के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि पानी भरा हुआ है, या Punjab की जो सरकार है या दिल्ली की सरकार है वो Haryana के लिए इसको टारगेट करती है। आप क्या कहेंगे सर कि Punjab
जब
और Punjab में स्थिति सर?
का जो इलाका है सर, डेराबसी है, जीरकपुर है, खरड़ा सोसाइटी, उन्होंने
जबकि डेराबस्सी में सोसाइटियाँ डूबी हुई है।
बड़ा हाँ, बड़ा हास्यास्पद बयान मैं इसको कहूँगा, क्योंकि अभी आज उनका पंचकुला में कार्यक्रम है और वो जिस पानी के भरे होने की बात कर रहे हैं, जो उन्होंने देखा वो डेराबस्सी के क्षेत्र को देखा है और डेराबस्सी के क्षेत्र को देख करके वो कहते हैं कि Haryana में पानी ज़्यादा भरा हुआ है।
नौका का इस्तेमाल हो रहा है सर।
मुझे लगता है या तो उन्होंने अपना मानस बना लिया है कि ये डेराबस्सी आदि इलाका उनके बस का नहीं है, इसलिए Haryana को सौंपने जा रहे होंगे, वरना डेराबस्सी के पानी को देख करके वो Haryana की बात करें, ये बहुत हास्यास्पद है।
बिजली आंदोलन शुरू करने जा रहे हैं सर आम आदमी पार्टी आज।
Haryana में बिजली की किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है और ये भी अगेन जैसे वर्षा भी हो रही है, बिजली की कोई समस्या नहीं है, लोगों को बिजली पूरी मिल रही है, आ, तो इसको भी मैं कहूँगा कि एक प्रकार का जैसे नॉन इश्यूज को इशू बना करके आगे बढ़ने की बात है। अब वो चूँकि बहुत परेशान हैं, बहुत व्यथित हैं, बहुत लालायित हैं कि कुछ ना कुछ मुद्दा उनको मिले। Haryana में मेरा दावा है कि किसी प्रकार का कोई मुद्दा इनको नहीं मिलेगा।
तो CM Manohar Lal पंचकुला के कौशल्या डैम पहुँचे हुए थे और उन्होंने पानी की स्थिति का जायजा लिया। इस दौरान मीडिया से मुखातिब होते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी हमने आपको सुनवाया।
दो दिन से लगातार प्रदेश में जोरदार बारिश हो रही है। बारिश के चलते जगह जगह पर जल भराव हो चुका है और इसी के चलते Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल कौशल्या डैम पर पहुँचे हैं। आप देख रहे हैं मुख्यमंत्री जो है वो कौशल्या डैम पर मौजूद हैं। मुख्यमंत्री ने यहाँ पर जो है वो निरीक्षण किया है और साथ ही साथ पंचकुला की डीसी डॉक्टर प्रियंका सोनी समेत तमाम जो प्रशासनिक अधिकारी हैं वो मुख्यमंत्री के साथ मौजूद थे। मुख्यमंत्री ने ये जानकारी ली है कि इस वक्त जो ये कौशल्या डैम है, इस कौशल्या डैम में कितना पानी भर चुका है, जल स्तर इसका कितना ऊपर जा चुका है और जो नियम अनुसार यहाँ पर और कितना जल जो है उसको एकत्रित किया जा सकता है। और इसके साथ ही इसमें मुख्यमंत्री ने जो जानकारी यहाँ से अधिकारियों से ली है, उसके बाद मुख्यमंत्री ने जो जानकारी दी है उसमें सीएम ने कहा है कि कौशल्या डैम में इस वक्त कोई भी स्थिति जो है वो खतरे जैसी नहीं है। यहाँ पर स्थिति पूरी तरह से नियंत्रण में है और मुख्यमंत्री ने पूरा जायजा जो है वो कौशल्या डैम का यहाँ पर लिया है। और मुख्यमंत्री ने इसके साथ ही प्रदेश भर के अन्य जिलों में जो आप बारिश के चलते जो स्थिति पैदा हुई है उसको लेकर भी मुख्यमंत्री ने ये कहा है कि पूरे प्रदेश में कहीं पर भी कोई ऐसी स्थिति नहीं है जो ज्यादा चिंताजनक हो। एक बार बरसात के चलते दो तीन घंटे के लिए जल भराव हुआ है, लेकिन धीरे धीरे जो पानी की निकासी है वो हो चुकी है। यमुना के जल स्तर की भी मुख्यमंत्री ने जानकारी दी है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा है कि यमुना में जो जल स्तर है वो बड़ा है और उसके बाद वहां पर तमाम जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनको निगरानी रखने के लिए कहा है, लेकिन अभी इतनी खतरे की स्थिति यमुना में जल स्तर में नहीं है जिससे कोई बहुत ज्यादा जो है वो पेन होने की जरूरत है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि पंचकुला में भी जल भराव जो है वो कई जगहों पर हुआ है। इसी के चलते पंचकुला के जिला प्रशासन ने नदी नाले जो है पंचकुला में उनके आसपास धारा 144 जो है वो लागू की है। मुख्यमंत्री का ये कहना है कि पूरी तरह से स्थिति जो है वो पूरे प्रदेश भर में नियंत्रण में है, लेकिन प्राकृतिक जो आपदा कहें या प्राकृतिक जो चीजें हैं वो किसी के वश में नहीं है, लिहाजा जो नजर है वो प्रशासन की बनी हुई है। पंचकुला प्रशासन ने पंचकुला के जो नदी नाले हैं उनके आसपास धारा 144 लागू की है और वहां पर किसी भी तरीके के धार्मिक आयोजन के कार्यक्रम की अनुमति नहीं है। वहां पर बहुत ज्यादा लोग जो है वो नदी नालों के आसपास किनारे पर इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। चूंकि हिमाचली जो क्षेत्र है वहां पर पहाड़ी क्षेत्र में लगातार बारिश हो रही है, इसके चलते पानी का तेज बहाव किसी भी वक्त जो है वो बढ़ सकता है, इसलिए एहतियात बरतने के लिए कहा है। लेकिन Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कालका और पंचकुला के क्षेत्र में खुद मौके पर पहुंचकर निगरानी की है और जांच की है कि किस तरह से कितनी स्थिति इस वक्त है। और साथ ही साथ मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए हैं कि खराब मौसम के चलते जो भी जरूरी एहतियाती कदम है वो समय रहते उठाए जाएं। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंवर, Janta TV, कौशल्या डैम, पंचकुला।